किसी गाउं में नंदा नाम की एक बुरी आउरत रहती थी नंदा हमेशे अपने घर पर मंत्र पढ़कर जादू के प्रयोग क्या करती थी फिर नंदा की असलियत का पता गाउं वालों को चल जाता है मैंने सुना है वो नंदा अधी रात को अपने घर पर काले जादू के मंत्र पढ़ा करती है लोग तो कहते हैं काले जादू करने वाले बहुत करते नाक होते हैं वो किसी को भी आसानी से अपने वश्मे कर सकते हैं। हमें नंदा को गाउं से भगाना होगा वरना कल को उसने गाउनों पर काला जादू करना शुरू कर दिया तो हमें कोई नहीं बचेगा। तो फिर सोचना क्या चलो आज ही उस नंदा को मार के इस गाउं से बार भगा देते हैं फिर रात होते ही गाउं के सबी लोग नंदा के घर पहुंच जाते हैं नंदा उस समय खोपड़ी के उपर निम्बू रखकर मंत्र पढ़ रही थी ये देख गाउंवालों को बहुत गुस्ता आता है और वो सबी नंदा को पकड़ कर रस्यों से बान देते हैं हम तेरे जैसी दुश्ट औरत को एक पल भी गाउं में नहीं रहने देंगे चलो इसी वक्त गाउं से बाहर भगाओ इसे भगाने से कोई फाइदा नहीं होगा मैं तो कहती हूँ हम सब इसे जान से मार देते हैं उसके बाद लेकिन गाउंवाले नंदा की किसी बात पर यकीन नहीं करते उसके बाद वो सबी लोग उसे गेरी नदी में फैंक देते हैं दूसरी तरफ पानी का भाव नंदा को एक घनी जंगल में ली जाता है उसके बाद किसी तरह नंदा बच के नदी से बाहर निकल जाती है उधर नंदा को नदी में फैंकने के बाद सबी लोग रहात की सांस ले रहे थे लेकिन फिर कुछ दिनों बाद अचानक कुछ गाउं में कदनाग जादूगर्णी आ जाती है वो जादूगर्णी गाउं के सबी बच्चों को इकटी करके उन्हें आइसक्रिम खिलाने लगती है आइसक्रिम खाते ही सबी बच्चे बेहोश हो जाते हैं उसके बाद वो जादोगर्णी उन सभी बच्चों को अपनी गाड़ी में बान कर उन्हें दूर घने जंगल में ले जाती है अचानक गाउं के सभी बच्चे गायब होने से गाउं वाले बुरी तरा घबरा जाते है हे भग्वान मेरे बेटी के 시वा मेरे इस दुनिया में कोई नहीं था मेरे दोनों बच्चे गाए बै पता नहीं वो दोनों क्या साल में होगे देखते ही देखते पूरे गाउं में मातम का मौहोल फैल जाता है और सबी लोग अपने बच्चों के लिए दुखी होकर रोने लगते हैं उसकी बाद सबी गाउवाले अपने बच्चों को ढूनने के लिए जंगल के और निकल जाते हैं तबी रास्ते में उनकी मुलाकात नंदा से होती है नन्दा को जिन्दा देख सबी गाउं वाले हैरत में पढ़ जाते हैं अरे क्या हुआ आप सब लोग इस तरह दुखी क्यों हो हमारे गाउं के सारे बच्चे कही लापता हो गए हैं हम उने ही ढून रहे हैं जरूर इसके पेछे किसी शैतानी ताकत का हाथ है आप लोग मुझे एक दिन का समय दीजिए मैं अपने मंत्रों की शक्ती से सारे बच्चों का पता लगा लोगी उसके बाद नन्दा एक तलाप के किनारे चली जाती है फिर वो एक बड़ी जाडू तयार करके उसे तलाप के पानी में डुबाते हुए मंत्र पढ़ने लगती है सुन जादूई जाडू मुझे इस सवक्त गाउं से लापता हुए बच्चों के पास ले चल उसके बाद वो जादूई जाडू नन्दा को जंगल के पूरब दिशा में ले जाती है वहाँ एक बहुत बड़ा खेट था उस खेट का नसारदेक नन्दा की आँखे पटी की पटी रह जाती है खेट के अंदर सभी बच्चों का आदा शरीर जमीन में दबा हुआ था और वो सभी जोर जोर से रो रहे थे नन्दा आँटी हमें बचा लीजी एक बुरी जादूगर्णी ने हमें यहां मिट्टी में दबा दिया कल सुबा तक हम सब के शरीर फोदों के रूपे बदल जाएंगे नन्दा उस लड़की के हाथ पकड़कर उसे बाहर निकालने की कोशिश करती है लेकिन तबी जोर दार बिजली का जटका लगता है और वो नीचे गिर जाती है पर अगले ही पल जादुगर्णी वहां प्रकटो कर हसने लगती है अच्छा तो तो इन बच्चों को बचाने आई है बेवकूफ अब मैंने कोई नहीं बचा सकता कल सुबा इन सभी बच्चों का शरीर जादुई पौदों में बदल जाएगा उसके बाद मैं जादुई पौदों को परीदेश की शेतानी परियों को बेज दूँगी जादुगर्णी की बात सुनकर नंदा को बहुत कस्णा आता है और वो जोर-जोर से मंत्र पढ़ने लगती है पर अगले ही पल जमीन के अंदर से एक बड़ा सा बिच्चों बाहर निकल कर जादुगर्णी पल हमला कर देता है अरे मर गई रे यह औरत तो मुझसे भी ज्यादा शक्तिशा ले निकली आरे कोई बचाओ मुझे तबी नंदा की जादुगर्णी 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 की बहुत खुश होते हैं और नंदा से अपने किये की माफी मांगने लगते हैं इस तरह सब कुछ ठीक हो जाता है उस दिन के बाद से नंदा पैसे गाओं में हशी कुशी रहने लगती है एक बार की बात है किसी गाओं में कंचन नाम की लड़की अपनी चोटी बेहन विमला के स सात रहती थी कंचन अपनी बेहन से बहुत प्यार करती थी और साथी इसकी हर जरुरत का खयाल रखती थी दोनों बेहने अपनी जिन्दगी में बहुत खुश थी लेकिन फिर एक दिन कंचन जिस कंपनी में काम करती थी वो कंपनी बंद हो जाती है फिर आमदनी रुपने से कंचन के घर की आर्तिक स्थिती पूरी तरह बिगड़ जाती है दीदी मैंने पिछले दो महीने से कॉलेज की फीज नहीं भरी अगर इस हफ़ते मैंने कॉलेज की फीज जमा नहीं की तो मुझे कॉलेज से निकाल दिया जाएगा तुम तो जानती हो हमारी प्रिंसिपल कितनी स है मैं कई दिनों से नई नोकरी धूनने की कोशिश पर रही हूं लेकिन कहीं बात नहीं बन रही आज भी मैं कई जगा इंटर्व्यू देने जा रही हूं शायद आज मुझे कहीं नोकरी मिल जाए तो बात बन जाए उसकी के बाद कंचन इंट्रव्यू देने चली जाती है लेकिन सारा दिन इंट्रव्यू देने के बाद भी कंचन को कही नौकरी नहीं मिलती फिर ठखार कर कंचन अपने घर की और लौटने लगती है तब योसे इक आदमी दिखाई देता है वो ठेले पर निम्बू शर्बत बेच रहा था उस आदमी को देख कंचन भी निम्बू शर्बत बेचने का फैसला करती है फिर अगले दिन कंचन अपनी एक रिष्टेदार सी कुछ पैसे उधार लेकर निम्बू शर्बत बेचने का काम शुरू कर देती है धीरे धीरे कंचन की मेहनत रंग लाती है और उसका व् बिनाया हुआ निम्बू शर्बत बहुत पसंदाता है इस तरह एक दिन कंचन निम्बू शर्बत बेच रही थी तब ये उसके पास रीटा नाम की एक औरत आती है तो सुन लड़की आज मेरे घर पर मैंने एक पाटी रखी है मैंने तुमारे निम्बू शर्बत के बारे मे बहुत तारीफ सुनी है इसलिए मैं चाहती हूँ के तुम मेरे घर चल कर महमानों को निम्बू शर्बत पिलाओ बदले में मैं तुमें पूरे दस हजार पे दूँगी रीटा की बात सुनकर कंचन खुश हो जाती है और फौरण अपना सारा सामान लेकर इसके घर पहन जात खाने ही देता लेकिन रीटा कंचन की बात का कोई जवाब नहीं देती और जोर-जोर से हसने लगती है अरे बेवकूफ मैंने तुछ से जोट कहा था मैंने तेरा सौदा इंचानों को खाने वाली एक चुड़ेल से कर दिया है कल मैं तुझे और चुड़ेल के हवाले कर और अगले ही पल कंचन का शरीर बहुत छोटा हो जाता है उसके बाद रीटा कंचन को पकड़कर मटके के अंदर कैद कर देती है दूसरी तरफ रात होने के बाद विमला अपनी बेहन को ढूरने घर से बाहर निकल जाती है तब युसे लोकों से पता चलता है कि रीटा कंच को अपनी साथ ले गई है फिर इसी तरह विमला रिटा को घर पोहन जाती है सुनिया अंटी मैंने सुना है अजाब के यहां पार्टी थी और अपनी महमानों को नीमबू शर्बत दिलाने का काम मेरी बेहन को सोपता रात हो गई है अब तक मेरी बेहन घर नहीं आई इसलिए मैं उसे ढूनते हुए यहां आई हूँ तुमारी बेहन तो शाम को ही यहां से वापस चली गई है दूसरी तरफ मटके के अंदर कंचन अपनी बेहन की आवाज सुन लेती है और इसे जोर जोर से पकारने लगती है लेकिन कंचन की आवाज विमला तक नहीं पहुंच पाती दूसरी तरफ उदास होकर विमला वहां से चली जाती है फिर विमला अपनी बेहन को ढूनती वी पास के जंगल में पहुंच जाती है तब ही अचानक दो बदमाश उसे तंग करने लगते है उन दोनों को देख विमला घबरा कर जोर जोर से रोने लगती है लेकिन तब ही च चाननी परी उन दोनों बदमाशों के बालों पर आग लगा दीती है जिसे वो दोनों घबरा कर वहां से भाग जाती है फिर विमला चाननी को अपनी बेहन के बारे में बता कर उसे मदद मांगती है चाननी परी विमला को हवा में उड़ा कर बादलों के उपर मौजूद कमरे के कोने में बोहुत सारी जादूई लिची रखी हुई थी चान्नी एक लिची उठा कर उसके उपर कंचन का नाम लिख देती है अब ये जादूई लिची हमें तुम्हारी बेहन तक पहुंचा देगी उसके बाद जादूई लिची हवा में उरती हुई रीटा के घर में रखे मटके के पास चली जाती है दूसरी तरफ लीची का पीछा करते हुए चान्नी और विमला भी वहाँ आ जाते हैं तब ही मटके के अंदर मौजूद कंचंदुन दोनों को दिखाई देती है अरे कौन हो तुम और तुम दोनों यहां क्या करने आई हो मैं तुझे तेरे बुरे कर्मों की सजा देने आई हूँ अरे बेवकूफ तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड सकती इतना कहकर रीटा अपनी जादुई चड़ी उठा लेती है लेकिन तबी चाननी परी अपनी शक्ती से रीटा की चड़ी को मौम की तरह पिगला देती है उसके बाद चाननी रीटा को बंदरिया बना कर उसके गले में एक जादुई पट्टा पहना देती है अब तुछ जिन्दगी भर बंदरिया बन कर जंगल में पटकती रहेगी जल भाग यहाँ से इतना कहकर चाननी परी बंदरिया बनी रीटा को उठा कर घर से फैंग देती है उसके बाद चाननी मटके में कंचन को बाहर निकाल कर उसे उसके असली रूप में ला देती है अब तुम दोनों को धेर सारे जादुई लिची दोंगी जिसकी मदद से तुम दोनों की गरी भी दूर हो जाएगी उसके बाद चाननी दोनों बेहनों को अपनी जादूई लीची घर में ले जाती है और उन्हें धेर सारी जादूई लीची दे कर वहां से विदा कर देती है उसके बाद कंचन और विमला अपने घर पहुंचते हैं तो सबी जादेलेची सोने के रूप में बदल जाते हैं फिर सोने को बेच कर दोनों बेहने अमीर बन जाती है इस तरह सब कुछ ठीक हो जाता है और वो दोनों हासी खुशी अपना जीवन जीने लगते हैं बहुत पुरानी बात है किसी गाउं में आलिया और नैना नाम की दो बेहने रहती थी उन दोनों के बचपन में ही उनके माता पता की मौत हो गई थी जिस वजा से वो दोनों अपनी चाची नमरता के घर पर रहती थी दूसरी तरफ आलिया और नैना के कॉलेज में रूबी नाम की एक बुरी लड़की पड़ती थी रूबी कराटे जानती थी जिस बात का फाइदा उठा कर कॉलेज की दूसरी लड़कियों को सिताया करती थी पर एक दिन नैना और आलिया बाजार से केक और आइसक्रीम खरीट कर अपने घर की और जा रही थी तब भी रूबी उन्हें देख लेती है अरे वाँ ये दोनों तो आइसक्रीम और केक लेकर जा रही है अभी जाकर इन से सारा सामन चीन लेती हूँ फिर रूबी उन्हें दोनों का रास्ता रोक कर उन्हें धमकी देने लगती है चलो सारा सामन मेरे हवाले कर दो वरना मैं तुम दोनों के दान तोड़ दूगी नहीं नहीं ऐसा मत करू रूबी आज नैना का जनम दिन है हमने बहुत दिनों से पैसे जमा करके रखे थे ताके हम केक और आइसक्रीम करीच सके हाँ रूबी दया करके हमें जाने दो बक्वास बन करो मैं कुछ सुनना नहीं चाहती इतना कह कर रूबी उन दोनों के हाथ से केक और आइसक्रीम चीन कर वहां से चली जाती है बचारी दोनों बेहने कुछ नहीं कर पाती और दुखी होकर अपनी घर लोट जाती है इस तरह कुछ दिन बीच जाते हैं फिर एक दिन अरे मैं तुम दोनों से तंगा चुकी हूँ जब देखो तब तुम दोनों बस बढ़ाई करती रहती हो घर का काम कौन करेगा तुमारी मरीवी मा नाराज मत हो ये चाची बताएए क्या काम है ये पैसे लो और जल्दी से बिजली का बिल भर कर आओ अगर तुम दोनों ने देर कर दी तो घर की बिजली कट जाएगी और अगर ऐसा हुआ तो मैं तुम दोनों की खाल केंच लूँगी चलो चल दी जाओ इतना कहकर नमरता आलिया के हाथ में पैसे और बिल रख देती है इसके बाद दोनों बहने बजली का बिल भरने वहां से चली जाती है लेकिन थोड़ी दूर जाते ही उन्हें रास्ते में रूबी दिखाए देती है तो ने सही कहा अचल दूसरे रास्ते से चलते हैं पर वो दोनों बहने बचकर निकलना होगा अचलने लगते हैं लेकिन दभी रूबी उन्हें देख लेती है और ठीली स्कूटर पर सवार होकर उन्हें दोनों के पास बहन जाती है मुझे देखकर अचानक तुम दोनों ने रास्ता क्यों बदल दिया लगता है आज तुमारे पास बहुत ही खास चीज है, बताओ क्या है तुमारे पास? हमारे पास कोई खास चीज नहीं है, हम तो बस यूही बाहर टैलने आई थी लेकिन रोबी उन दोनों पर भरोसा नहीं करती और उनकी तलाशी लेने लगती है तब ही उसे आलिया के पर्स में रखे पैसे मिल जाते हैं औरे वा ये तो बहुत सारे पैसे हैं इनसे तो मेरा एक महीने का खर्श चल जाएगा फिर दोनों बेहने रूबी के पैरों पर गिर कर उसके सामने गिर गिराने लगती है नहीं नहीं ये पैसे हमें चाची ने बिचली का बिल बरने के लिए दिये हैं अगर ये पैसे तुने ले लिये तो चाची हमें नहीं चोड़ेगी लेकिन रूबी उनकी एक नहीं संती और सारे पैसे लेकर वहाँ से भाग जाती है इस बात से दोनों बेने बहुत खपरा जाती हैं और घर जाने की उनकी हिमत नहीं होती उसके बाद वो दोनों भटकती हुई एक बड़े से पेड़ के पास पोहन जाती है उस खेत में एक जादुगर्णी जोर-जोर से मंत्र पड़ रही थी कौन हो तुम दोनों और इस वेरान जगा पर क्या करने आई हो दोनों बेहने जादुगर्णी को अपनी साथवी घटना के बारे में सब बता देती है दोनों बेहनों की बुरी हालतों को जानकर जादुगर्णी उनकी मदद करने का फैसला करती है उसके बाद जादुगर्णी उन दोनों को वहां से दूर एक जंगल में ले जाती है उस जंगल के बीचो बीच एक खेत मौजूद था पर जादुगरनी खेट के बगल में लगे एक कंबे के पास पहुंचती है उस कंबे के उपर एक बड़ा सा बटन लगा हुआ था जादुगरनी उस बटन को दबाती है और अगले ही पल खेट की जमीन से धेर सारी खुबसूरत परियां बाहर निकलाती है उन सबी परियों के पैर पेड़ों की जड़ की तरह थे साथी उन परियों के शरीर का आकर बहुत छोटा था वो किसी गुडिया की तरह दिख रही थी इस खेट में मैं जादुगरनी खेट से एक परी तोड़कर उन दोनों बहनों को दे देती है ये देख दोनों बहने बहुत खुश होती है उसके बाद वो दोनों उस परी को लेकर रूबी के घर चली जाती है देख रूबी अगर तो अपनी भलाई चाहती है तो हमें हमारे पैसे लोटा दे अरे तुम दोनों में इतनी हिमत अचानक कहां से आ गई जो तुम मुझे धमकी दे रही हो चलो जादी परी इस दुश्ट लड़की को सबक सिखाओ नैना के इतना कहते ही जादूई परी रूबी को पकड़ कर उसकी पिटाई करने लगती है देखते ही देखते रूबी बुरी तरह घायल होकर जमीन पर गेज जाती है नहीं नहीं बस करो मैं और मार बरदाश नहीं कर सकती मैं अभी तुम दोनों के पैसे लोटा रही हूँ इसके बाद रूबी उन दोनों बेहनों को सारे पैसे दे देती है इसके बाद वो दोनों बिजली का बिल भर के अपने घर चली जाती है इस तरह सब कुछ ठीक हो जाता है और उस दन के बाद से वो जादुई परी हमेशा उन दोनों बेनों की मदद करते हुए उनके साथ रहने लगती है